नमस्कार आप सभी का स्वागत है रॉकेट में और मैं आज आप लोगों से बात करने वाला हूँ कि ट्रिग्रोमेटरी क्या है आप लोगों ने आज तक बहुत सारे जुगाड सीखें ट्रिग्रोमेटरी को याद करने गे जैसे कि वह कुछ होता है पंडित भी हारी संब्धिंग करके या ओगर मिजह मता desses के या है सब्सक्राइब करने लिए कि हमें ग्राउंड फ्लोर से फिर्स फ्लोर पर जाना था तभी तो हमने सीलियो पर यूज किया ना तो कुछ तो ऐसा हुआ होगा जो हमने नोटेस किया जो हमें ट्रिनोमेटरी सामने आई तो मैं आप लोगों से आज बात करने वाला हूँ कि क्या हुआ ऐसी चीज थी जिसे नोटेस किया गया है क्या हुआ ऐसी ज़रुरत थी जिसकी वज़े से ट्रिनोमेटरी हम लोगोंने स्टडी कियी तो आएगे बात करते हैं, suppose that trigonometry is all about the three sides of a triangle, so I will surely take a right angle triangle ABC, जिसके आप देख सकते हैं, यह right angle triangle ABC जो की B पर right angle है, और इसके 3 sides है, A, B, C और A, C इनको कुछ नाम दिये गए है, perpendicular, base, and hypittacus, इसके बारे मैं बात करेंगे, यह standardization है, ताकि यह चीज़े fix रहे, but वो notice किया गया गय चील के अंदर हम नों ए तो हम दो है को शुक्त लए चलिएफ शुर। और इसको connect करो तो जो ratio a-b upon में a- c- काएगा ये equal आएगा इत वस सप्राइजिंग अब अगर में a- और a की बीच में कोई एक point लेगा suppose कीजिए a double dash और इसे connect कर दू किसी एक point से c double dash तो जो ratio a double dash b और a double dash c double dash काएगा बी इसके equal आएगा अब ये तीन different triangle बन रहे हैं a b c एक right angle triangle बन रहा है एक right angle triangle बन रहा है a double dash b c double dash और एक right angle triangle बन रहा है a dash b c dash इन तीनो triangle की इन sides का measurement अलग है उसके बावजूद भी जो इनका ratio आ रहा है वो same आ रहा है तो कुछ तो logic था और वो logic ये था कि अगर आप ध्यान से देखें तो जो ये angle है ये यहाँ भी same है यहाँ भी same है और यहाँ भी same है अगर ये angle theta है तो यहाँ पे भी angle theta है और यहाँ पे भी angle theta है तो मतलब angle से उन्हें कुछ relation मिला और अगर आप ध्यान से देखें तो ये मैंने किसी एक ratio की बात कर लिए जैसी कि इस side का और इस side का total हमाज पास 3 sides हैं आप देखे ratio क्या क्या हो सकते हैं अगर मैं in case जैसी कि अब नाम दिया जाता है तो अगर हम इसको perpendicular resume कर ले इसको base resume कर ले और इसको hypertonus resume कर ले तो जो ratio आप देखो क्या क्या ratio बन सकते हैं perpendicular upon hypertonus perpendicular upon base base upon hypertonus base upon perpendicular और क्या बन सकता है अगर हम बात करें hypertonus upon perpendicular hypertonus upon base total 6 ratios है 1 2 3 4 5 और 6 जिनको नाम दिया गया 10 theta, sin theta, cos theta, cot theta, sec theta और cosec theta हाँ आप लोग इस चीज को याद करने के लिए जुगार रखते हो ताकि आपको यह formula याद रखें बट इसका reason यह था जहां से यह चीज निकल किया है इन ratios को नाम दिया गया और वहीं इन sites को standardized किया गया तो पर्पेंडिकुलर, base, or hypertenuous जो आप 3 sides देखते हो इनका basically standardized way वो यह है कि 90 degree के जो opposite side होती है उसे बोलते है hypertenuous side which is opposite to 90 degree is the hypertenuous side which is opposite to the angle जिस angle पे आप trigonometric ratio निकाल रहे हो उसे बोलते हैं perpendicular तो अगर suppose कीजिए हम theta की बात कर रहे हैं तो theta की case में यह perpendicular होगा और theta की जो adjacent side होगी वो होगी हमारी base और यहीं पे जैसा कि मैंने आप लोगों को नाम बताया यह sign है यह cause है आपका यह ten है यह caught है यह sec है यह cause है क्या फरक पड़ता है इस यह सब्सक्राइब है बट in general जो इस वीडियो का मकसद था यह जानना कि क्यों हम लोग in ratios को study करते हैं तो यह ही है अब एक example मैं आप लोगों को देके दिखाता हूं तो suppose कीजिए अगर मैं बात करूं साइन थीटा की ही और थीटा को अगर हम fix करते हैं 45 तो suppose कीजिए हमने एक triangle बनाया है हम इसी तरह का एक triangle ले लेते हैं जहां पर यह angle है यह 45 degree है अब यह बात शौर है यह बात शौर है क्योंकि हम लोगों को पता है table sin 45 degree की value होती है 1 by root 2 sin 45 degree की value होती है 1 by root 2 तो यह बात शौर है कि no matter आप यह triangle कितना भी बड़ा बनाओ आप यह triangle इतना सा बनाओ या आप यह triangle इतना बड़ा बनाओ या आप यह triangle इस पूरे board में बनाओ अगर आप इस angle को 45 रखोगे तो जो side इसके opposite है जिसे मैं perpendicular बोलूँ हां और जो side 90 degree की opposite होगी जिसे मैं hypotenuse बोलूँ हां इस P by H का जो ratio आएगा यह surely 1 by root 2 आएगा क्योंकि इसी चीज़ को sine theta बोला जाता है और हमारे इस case के अंदर theta की value है 45 डिगरी जिसके ओपर sign आता है 1 by root 2 तो यह फायदा ट्रिग्नोमेटरी लिगा मतलब हम एक right angle triangle के sides के ratio के बारे में बहुत कुछ predict कर सकते हैं क्योंकि हमने यह देखा कि यह same pattern को follow कर रहा है तो यह थी वो चीज चीज चीजे notice किया गया जब हमने लोगोंने trigonometry की field को मनाया और आज आप लोग इस चीज़ों को study करते हो बहुत सारी चीज़े हैं जो आप लोग जुगार से याद रखते हो कोई दिक्कत वाली बात ती है बट जानना किस दूर होगी है तो शुक्रिया ये वीडियो देखोंगे